बहुत समय पहले की बात है एक छोटे से गाउं में एक बच्चा रहता था जिसका नाम अर्जुन था वह गाउं का सबसे गरीब लड़का था लेकिन उसमें एक अजीब सी उर्जा थी जो उसे अलग बनाती थी उसके पास खाने का इतना सा भी सामान नहीं था लेकिन उसका दिल हमेशा खुश रहता था वह हमेशा यही सोचता था कि एक दिन उसका भविश्य बदलेगा और उसका सपना पूरा होगा एक दिन गाउं में एक जादुगर आया जादुगर का नाम राजन था और उसने अपनी कला की अद्वितियता से लोगों को चौका दिया अरजुन ने भी राजन की जादुगरी में दीवान की पूरी की उसने दिल से चाहा कि भिड़ उसकी तरह जादु कर सके और वह भी इतना प्रसिद्ध हो सके राजन ने अरजुन के उत्साह को देखकर उससे मिलकर उसे एक रहस्य में ताला दिया राजन ने कहा इस ताले का रहस्य तुम्हारे हृदय में छुपा हुआ है इसे घोलने के लिए तुम्हें अपनी शक्तियों को पहचानना होगा अरजुन ने धीरे धीरे ताले का रहसे समझना शुरू किया वह रात रात भर ताले के साथ मेहनत करता रहा लेकिन उसको लगता था कि कुछ नहीं हो रहा है फिर एक दिन उसकी मेहनत में रंग बदला ताला खुल गया और अरजुन ने अपनी अद्वितिय शक्तियों को खोला उसकी आँखों में चमक आ गई और उसने अपनी जीवन की असीम सीमा को देखा वह अब जानता था कि उसमें किसी भी समस्या का सामना करने की शक्ति है अरजुन ने गाउव के लोगों के सामने अपनी नई शक्तियों का प्रदर्शन किया और सभी को चौका दिया लोग उसे देखकर अचमभित हो गए और वह गाउव का हीरो बन गया एक दिन गाउव में एक बड़ा मेला हुआ और राजा ने एक प्रतियोगिता आयोजित की उसने कहा जो भी व्यक्ति मेरी मुश्किल सवारी को पूरा करेगा उसे एक बड़ा सम्मान मिलेगा अरजुन ने इस अवसर को अपने प्रदर्शन का बहाना बनाया और राजा की मुश्किल सवारी में भाग लिया वह ताले की शक्ति का उप्योग करते हुए हर कठिनाई को आसानी से पार करता गया लोग देखकर हैरान हो रहे थे कि इतनी कठिन सवारी को अरजुन ने कैसे पूरा किया राजा ने भी उसकी प्रदर्शनी को देखा और वह भी हैरान हो गया उसने अरजुन को अपने सामराज्ज का एक अहम हिस्सा बनाया और उसे अपने दरबार में बुलवाया अरजुन ने गाउं के लोगों की मदद करने के लिए अपनी शक्तियों का उपयोग किया और उन्हें सशक्त बनाया वह न्याय अप्रिय और उदार राजा बन गया जो गरीबों की मदद करने के लिए अपना पूरा समय देता था एक दिन अर्जुन ने एक बूद से भरा हुआ कुंजी देखा जो एक पुराने मंदिर के पास गिरी थी उसने वह कुंजी लिये और मंदिर में चला गया वहां उसने एक पुराने महाराजा की मूर्ति पाई जो बहुत ही प्राचीन थी महाराजा ने अर्जुन को धन्यवाद दिया क्योंकि उसने मंदिर में जीवन भर तक बंदरगाह में फंसे रहने वाले बंदरों को मुक्त कर दिया था महाराजा ने अर्जुन को एक और चमतकारी उपहार दिया जिसमें एक मानिक था जो हर इच्छा को पूरा करने की शक्ति रखता था अर्जुन ने वह मानिक लिया और अपनी जीवन में नए यात्राओं की शुरुआत की उसने अपनी शक्तियों का उपयोग करके अपने गाउं को और भी सम्रिध्धि और सुखद बना दिया इस प्रकार अर्जुन ने अपनी ईश्वरिये शक्तियों का सही उपयोग करके गरीबी से समरिध्य की उंचाईयों को छुआ और अपने गाउं को एक नए रूप में सजाए उसकी कहानी गाउं के लोगों के बीच एक प्रेरणा स्रोत बन गई और उन्होंने साबित किया कि जब आप में अध्वितिये शक्तियां होती हैं तो आप किसी भी मुश्किल का सामना कर सकते हैं